Good morning students, welcome in the class tenth. जैसे कि आप सब देख पा रहे हैं, आज हम लोग देख रहे हैं हमारे विज्ञान एक का पाठ पाठ धातु विज्ञान, जो कि है पार्ट नंबर आठ, ठीक है। और इसके पूर्व वीडियो में आ, याद होगा बेटा आपको, हमने एल्यूमिनियम का निष्कर्षण देखा हुआ था। सबसे पहले तो मैं बताना चाहता हूँ कि एल्यूमिनियम का निष्कर्षण ये जो भाग है, ये है धातुओं के निष्कर्षण में पाए जाने वाले अधिक अभिक्रियाशील धातुओं का निष्कर्षण, ठीक है। तो ये अधिक अभिक्रियाशील धातुओं में एल्यूमिनियम का निष्कर्षण सबसे पहला आता है। इसमें हमने इसके प्रारूप के बारे में चर्चा की थी, एल्यूमिनियम का संकेत, परमाणु क्रमांक, इलेक्ट्रॉनिक संरूपण, इसकी संयोजकता और इसका रंग जो कि सुपा रूपाला सफ़ेद होता है। अब देखिए बेटा, एल्यूमिनियम जो है वो प्रकृति में शुद्ध स्वरूप में नहीं पाया जाता। इसमें लगभग बॉक्साइट बॉक्साइट के साथ ये अयस्क के रूप में पाया जाता है बेटा। तो बॉक्साइट में ज़्यादातर तीस से सत्तर प्रतिशत इतना एल्यूमिनियम ये मृदा अशुद्धि के रूप में होता है। तो बॉक्साइट अयस्क का सांद्रीकरण करते समय हमें इसकी मृदा अशुद्धि, इनके अशुद्धियों को अलग करना है। तो इसमें मैंने आप लोग को लास्ट वीडियो में बेयर की विधि और हॉल की विधि से इसके निक्षालन पद्धति द्वारा इसको अलग किया जाता है ये बताया था, ठीक है। और दोनों प्रक्रियाओं में निस्तापन क्रिया द्वारा सांद्र एल्यूमिनियम हम लोग प्राप्त करेंगे, ये भी मैंने बताया था, ठीक है। ये दोनों प्रक्रिया अब हम लोग यहाँ पर आ, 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 करके देखेंगे। और ये निस्तापन क्रिया द्वारा इसको अलग अलग करना है। जैसे आपको यहाँ पे बेयर की विधि पहले सबसे पहले बताई गई है, और दूसरा यहाँ पे देखिए बेटा हॉल हॉल की विधि भी आपको यहाँ पे बताई गई है। ये देखिए हॉल की विधि, ये दोनों विधियाँ हम लोग देखेंगे जिन दोनों प्रक्रियाओं में हम लोग सांद्र एल्यूमिनियम प्राप्त करने वाले हैं। तो बेयर की विधि के सर्वप्रथम में सर्वप्रथम अयस्क को गोलाकार चक्की में से पीसा जाता है। मतलब देखिए आपके पास मान लीजिए कि बॉक्साइट का अयस्क है, तो इसको गोलाकार चक्की चक्की में पाउडर रूप में बहुत अच्छे से इसको पीसेंगे। तत्पश्चात सार संग्राहकों में यानी कि डाइजेस्टर में उच्च दाब पर दो से आठ घंटे कॉस्मेटिक सोडा के विलयन के साथ 140 डिग्री सेल्सियस से 150 डिग्री सेल्सियस तापमान पर गर्म कर उसका निक्षालन किया जाएगा। मतलब सबसे पहले तो बेयर की विधि में ऐसा बोला गया है कि जो भी अयस्क आपके पास है बॉक्साइट का, उसको गोलाकार चक्की में पीसेंगे और उसके बाद बॉयलर जो होगा आपके पास यानी डाइजेस्टर जो होगा, इस डाइजेस्टर में आपको उच्च दाब पर मतलब बहुत ज़्यादा प्रेशर में दो से आठ घंटे हमने उसके अंदर एन ए ओ एच का विलयन डाला हुआ है, यानी कि कॉस्मेटिक सोडा का एक विलयन डाला हुआ है। उसमें उच्च दाब पर दो से आठ घंटे तक आ, और 140 डिग्री से 150 डिग्री तापमान पर उसको क्या करेंगे बेटा, प्रेशराइज भी करेंगे और गर्म भी करेंगे, ठीक है। और इस पद्धति से ही उसका निक्षालन करेंगे बेटा, ठीक है ना। आपको समझ में आ गया है कि हम क्या कर रहे हैं। सबसे पहले तो उस डाइजेस्टर में कॉस्मेटिक सोडा लिया हुआ है, उसमें हम लोग दो से आठ घंटे उच्च दाब पर बहुत ज़्यादा प्रेशर पर प्रेशराइज उसको करने वाले हैं और उसके अलावा 140 से 150 डिग्री तापमान पर उसको गर्म भी कर रहे हैं, तब जाके उस अयस्क का निक्षालन होगा। तो इसमें हो क्या रहा था, होता क्या है बेटा, ये आपको यहाँ पे प्रक्रिया प्रक्रिया द्वारा आपको, रासायनिक अभिक्रिया द्वारा आपको यहाँ पे बताया गया है कि एल्यूमिनियम ऑक्साइड, यहाँ पे ये जो एल्यूमिनियम ऑक्साइड दिया गया है उभयधर्मी है, अतः सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये सोडियम हाइड्रोक्साइड के जलीय विलयन में घुल जाता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड के जब जलीय विलयन में एल्यूमिनियम ऑक्साइड घुल जाता है और पानी में घुलनशील सोडियम एल्यूमिनियम बनता है, तो यहाँ पे इसके बाद आपको क्या मिलेगा बेटा, सोडियम एल्यूमिनेट जो है वो पानी में घुलनशील ऐसा पदार्थ आपको यहाँ पे मिलता है। अर्थात बॉक्साइट का सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन द्वारा निक्षालन होता है, यानी कि बॉक्साइट का सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन से ही इसका निक्षालन होता है। और निक्षालन होने के पश्चात तत्पश्चात आपको जो पदार्थ या कंपाउंड आपको बना आपको यहाँ पे मिलता है, आखिरी में उत्पाद मिलता है, वो होता है बेटा सोडियम एल्यूमिनेट। ये सोडियम एल्यूमिनेट का सूत्र two N A L O two ये आपको उत्पाद में बनाया आपको मिलेगा और इसके साथ कुछ पानी की बूंदें या पानी बना हुआ आपको यहाँ पे मिलता है लिक्विड फॉर्म में, या कि जिसको हम लोग कहते हैं द्रव रूप में आपको यहाँ पे प्राप्त होता है। तो मृदा अशुद्धि में उपस्थित आयरन ऑक्साइड यह जलीय हाइड्रोक्साइड में अघुलनशील है, उसे छान कर अलग करते हैं, परंतु मृदा अशुद्धि में उपस्थित सिलिका जलीय सोडियम हाइड्रोक्साइड में घुल घुलकर पानी में घुलनशील सोडियम सिलिकेट का निर्माण होता है। मतलब यहाँ पे आपको बताया गया है कि तो देखिए इसमें आ, जो आयरन ऑक्साइड यहाँ पे आपको बताया गया था, सबसे पहले आयरन ऑक्साइड फेरिक ऑक्साइड जो बताया गया है, यह सोडियम हाइड्रोक्साइड में अघुलनशील होता है, मतलब यह घुलता नहीं है, तो उसे छानकर अलग करते हैं, तो उसे छानकर हम लोग अलग कर लेंगे। परंतु मृदा अशुद्धि में उपस्थित सिलिका, यहाँ पे जो सिलिकॉन ऑक्साइड है ये मृदा अशुद्धि में उपस्थित है, तो इसकी जो प्रक्रिया है, इसका जो मिश्रण है इसको हम लोग सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ घुलने की वजह से, मतलब सिलिकॉन सिलिकॉन डाइऑक्साइड ये सोडियम हाइड्रोक्साइड में घुलने की वजह से इसके बाद आपको जो पदार्थ प्राप्त होता है वो होता है बेटा sodium silicate N A two S I O three और पानी यहाँ पे निर्माण होता है। तो ये रिएक्शन जो है वो यहाँ पे आपको कॉपी में नहीं बताई गई थी, लेकिन मैंने यहाँ पे पेंसिल से बनाकर आपको बताई है। सिलिकॉन डाइऑक्साइड और सोडियम हाइड्रोक्साइड को ये घुलनशील होने की वजह से silicon silicon dioxide sodium hydroxide में घुलनशील होने की वजह से आपको जो पदार्थ मिलता है वो है, वो होता है बेटा सोडियम सिलिकेट और पानी। अब जलीय सोडियम एल्यूमिनेट, जैसे देखिए बेटा सोडियम सोडियम एल्यूमिनेट का सूत्र यहाँ पे आपको दिया गया, ये जलीय सोडियम एल्यूमिनेट है। जब इसको पानी में डाला जाता है तो इसको पानी में डालने के बाद इसे तनु करते हैं, मतलब डाइल्यूट करते हैं और फिर 50 डिग्री तक इसको ठंडा करते हैं, जिससे आपको एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड का अवशेष प्राप्त होता है। तो इसकी जो रासायनिक अभिक्रिया है वो आपको किताब में दी गई है, वो है जब सोडियम एल्यूमिनेट को तनु करते हैं, मतलब पानी में डालकर इसको डाइल्यूट बनाते हैं, तो इससे जो उत्पाद बनता है वो होता है बेटा हमारा एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड। वो क्या होता है? एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, और इसके साथ सोडियम हाइड्रोक्साइड भी बना हुआ आपको मिलता है। तो ये हो गया हमारा बेयर की विधि से एल्यूमिनियम या एल्यूमिनियम को बॉक्साइट से बॉक्साइट से सांद्रीकरण करना, अयस्क का सांद्रीकरण करके एल्यूमिनियम प्राप्त करना। अब यहाँ पे देखिए बेटा हॉल की विधि आपको बताई गई है। हॉल की विधि में अगले पेज पर भी इसका बचा हुआ भाग आपको दिखाई देगा। तो हॉल की विधि क्या है ये अभी मैं आपको बताना चाहूँगा कि हॉल की विधि में अयस्क का चूर्ण बनाते हैं, तत्पश्चात जलीय सोडियम कार्बोनेट के साथ सार संग्राहक में गर्म करने पर पानी में घुलनशील सोडियम एल्यूमिनेट बनता है। तत्पश्चात अघुलनशील अशुद्धियों को छानकर इस छनित्र को गर्म करके उसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करके उसका उदासीकरण करते हैं, जिससे एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड का अवशेष प्राप्त होता है। ये पूरी की पूरी जो रासायनिक अभिक्रिया है ये सब आपको अगले पेज पर आपको बताई गई है। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि हॉल की विधि में हो क्या रहा है कि जो अयस्क का चूर्ण हम लोग बनाते हैं उसे हम लोग जलीय सो, सोडियम कार्बोनेट के साथ गर्म करेंगे और फिर उसको पानी में जो घुलनशील सोडियम एल्यूमिनेट है उसका रूपांतरण करेंगे। मतलब जब सोडियम कार्बोनेट हम लोग गर्म करते हैं तो उसके बाद सोडियम एल्यूमिनेट बनता है जो कि पानी में घुलनशील होता है। अब ये जो अघुलनशील अशुद्धि होती है इसके अंदर, उसको छान कर हम लोग आ, उसको गर्म करके यदि उसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करें तो उसका उदासीकरण हो जाता है और उसका उदासीकरण हो जाने के बाद आ, हमें एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड का अवशेष यहाँ पे प्राप्त होता हुआ नजर आता है। ठीक है, तो अगले पेज पर चलते हैं बेटा। यहाँ पे अगले पेज पर आपको यहाँ पे बताया गया है कि हम लोग प्रक्रिया क्या कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो एल टू ओ थ्री और टू एस टू ओ मतलब एल्यूमिनियम ऑक्साइड जो था, जो कि पानी के रूप में मौजूद है, जो कि ठोस रूप में यहाँ पे दिया गया है, ठोस रूप में, इसमें पानी भी है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड में पानी के अंश है और वो ठोस रूप में है। तो जब इसको सोडियम कार्बोनेट के साथ हम लोग गर्म करते हैं तो आपको यहाँ पे उत्पाद के रूप में सोडियम एल्यूमिनेट मिलता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस मुक्त होती है और पानी के रूप में ये बनता हुआ आप लोग को नज़र आता है। अब यही सोडियम एल्यूमिनेट जब हम लोग पानी के रूप में इसको रूप में बदलते हैं या फिर इसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ी जाती है, तब इसका रूपांतरण एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड में होता है और सोडियम कार्बोनेट यहाँ पे बचा हुआ आप लोग को मिलता है। तो ये दोनों रिएक्शन यहाँ पर बेटा बैलेंस है, ये आपको समझ में आ रहा है। दोनों प्रक्रियाओं में प्राप्त एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, ये देखिए दोनों प्रक्रियाओं से प्राप्त जो एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड का है कि अवक्षेप को छान कर धोकर सुखाते हैं और तत्पश्चात 1000 डिग्री सेल्सियस तापमान पर गर्म करके निस्तापन द्वारा एल्यूमिना प्राप्त करते हैं। यानी ये दोनों प्रक्रियाओं में जो आपको एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड मिल रहा है, ये दोनों प्रक्रिया हम लोग को एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त करने के लिए ही करनी है। ये हॉल की विधि आप लोग देख रहे हैं। तो हॉल की विधि में जब जो हम लोग को एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड अवक्षेप के रूप में मिलता है, उसे हम लोग को सबसे पहले तो छान लेना है। छान लेने के बाद उसको धोना है और धोने के बाद उसको सुखाना है। जब आपको सूखा हुआ सूखा हुआ एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड मिलता है, उसको 1000 डिग्री तापमान पर गर्म करना है और 1000 डिग्री तापमान पर जब इस एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड को हम लोग गर्म करते हैं तो इसके बाद आपको एल्यूमिना प्राप्त होता है। एल्यूमिना का सूत्र है बेटा एल टू ओ थ्री और पानी की कुछ बूंदें आपको यहाँ पे मिलेंगी। तो ये हो गया हमारा हॉल के सूत्र से एल्यूमिना प्राप्त करना, एल्यूमिना प्राप्त करना। और इसके पहले जो बेयर की विधि हमने देखी थी, बेयर की विधि में हम लोगों ने एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त किया था, यहाँ तक बेयर की विधि खत्म हो जाती थी। लेकिन हॉल की विधि में हमने अलग रूप में ही सोडियम कार्बोनेट का उपयोग करके अयस्क के चूर्ण में उसको गर्म करके इसके बाद वाली प्रक्रिया की, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड को जो प्राप्त हुआ था उसका अवक्षेप को छान कर धोकर सुखाकर और इसे एक हज़ार डिग्री सेल्सियस के तापमान पर गर्म करके हमको एल्यूमिना प्राप्त करना था, जो कि हमने हॉल की विधि से इसे प्राप्त किया हुआ है। अब देखिए बेटा, इसमें और दूसरा आपको एक प्रकार बताया गया है, एल्यूमिना का विद्युत अपघटनी अपचयन। एल्यूमिना का विद्युत अपघटनी अपचयन जो है वो आपको यहाँ पे आ, बोर्ड के पेपर में पूछा गया है। ये सवाल ये मैं आप लोग को दिखाना चाहता हूँ। ये जो पेपर है मेरे पास, ये है पेपर 2020 का, अभी अक्टूबर में हुआ। इसमें ये प्रश्न आपको पूछा गया है कि दी गई आकृति का निरीक्षण कर पूछे गए प्रश्न को उत्तर देखिए। तो यहाँ पे पूरी पूरी आकृति आपको यहाँ पे बताई गई है। धनाग्र ग्रेफाइट के तीन इलेक्ट्रोड्स यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है, और ये ऋणाग्र इलेक्ट्रोड आपको यहाँ पे दिया गया है ग्रेफाइट का अस्तर के रूप में। एक स्टील की टंकी हमने यहाँ पे लगाई हुई है और इसके अंदर पिघली हुई एल्यूमिनियम नीचे डाली हुई है और ये पिघली हुई एल्यूमिनियम के ऊपर जो हमने मिश्रण लिया है वो है बेटा मिश्रण ती, तीन प्रकार का है, एल्यूमिना, क्रोयोलाइट और फ्लोरोस्पार का मिश्रण हमने यहाँ पे ऊपर में लिया हुआ है। और यहाँ से बाहर निकली निकलती हुई आप लोग को यहाँ पे दिख रही है पिघली हुई एल्यूमिनियम बाहर जाने का मार्ग। मतलब ये पूरी प्रक्रिया से हम लोग को एल्यूमिनियम प्राप्त करना है और वो पिघले स्वरूप में बाहर जाने के मार्ग से आपको प्राप्त होगी, ठीक है। तो प्रश्न एक पहला यहाँ से ये था कि अ धनाग्र पर होने वाली रासायनिक अभिक्रिया का समीकरण लिखिए। तो धनाग्र पर होने वाली रासायनिक अभिक्रिया का समीकरण आपको यहाँ पर आपकी कॉपी में दिया गया। ये प्रश्न जितना आपको आसान दिखता है, यदि आप लोग इसकी अच्छे से पढ़ाई करते हैं, इसे याद रखते हैं, इसकी प्रैक्टिस करके देखते हैं, तो ये तीनों समीकरण आप लोग आसानी से यहाँ पर पूछे जाने के बाद लिख सकते हैं बेटा। मतलब धनाग्र पर होने वाली रासायनिक रासायनिक अभिक्रिया का समीकरण है यहाँ पे दिया हुआ, ऋणाग्र पर होने वाली रासायनिक अभिक्रिया का समीकरण यहाँ पे दिया हुआ, और फिर एल्यूमिना के विद्युत अपघटनीय अपचयन के लिए एल्यूमिना के साथ क्रोयोलाइट और फ्लोरोस्पार मिलाने का क्या कारण है, तो इसका द्रवणांक 1000 डिग्री तक कम करने के लिए हम लोग इसका उपयोग कर रहे हैं। तो ये सब चीज़ें मैं आप लोग को अभी समझा के बताता हूँ। जैसे कि आपको ये समझ में आ गया कि प्रश्न तो पूछा जाता है, लेकिन उसका उत्तर लिखते समय हम लोग को ये उत्तर कैसे प्राप्त होगा, इसके लिए पढ़ाई करने की बहुत ज़रूरी है बेटा, ज़रूरत है। तो ये एल्यूमिना का विद्युत घटनीय अपचयन में मैं जो आकृति अभी मैंने आप लोग को बताई थी वो पूरी की पूरी सेम आकृति यहाँ पे दिया गई दी गई है। एल्यूमिनियम का निष्कर्षण यहाँ पे आखिरी में यहाँ पे होता हुआ आपको नजर आ रहा है। तो इस पद्धति में हो क्या रहा है, तो ये मैं आपको बताना चाहूँगा समझा के कि इस पद्धति में पिघली हुई एल्यूमिना का मिश्रण का द्रवणांक दो हज़ार डिग्री सेल्सियस से कम होना चाहिए, ठीक है।
स्टील के टंकी में विद्युत अपघटन किया जाता है। ये देखिए बेटा, स्टील की टंकी यहाँ पे दिख रही है आप लोग को, इसके अंदर विद्युत अपघटन हम लोग यहाँ पे करने जा रहे हैं, जिसके लिए हमने धनाग्र के तीन इलेक्ट्रोड्स लिए हुए हैं। ग्राफाइट के तीन इलेक्ट्रोड्स यहाँ पर लगाए गए हैं, एक के बाजू में एक, और उनका कनेक्शन ऋणाग्र से जोड़ा गया है। ठीक है, ये ऋणाग्र से जोड़ा हुआ कनेक्शन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। धनाग्र और ऋणाग्र, ऋणाग्र ग्रेफाइट का अस्तर है और धनाग्र ग्रेफाइट है। तो इस पद्धति में एल्यूमिना जो हम लोग यहाँ पे मिश्रण के रूप में ले रहे हैं द्रवणांक, जिसमें स्टील के टंकी में इसका अपघटन होकर ये 2000 डिग्री से डिग्री सेल्सियस से कम प्राप्त हुआ आपको यहाँ पे मिल रहा है। ये कैसे प्राप्त हुआ ये आपको ये इस विधि में समझ में आएगा कि इस टंकी टंकी के आंतरिक भाग में सबसे पहले तो ग्रेफाइट का अस्तर होगा। ग्रेफाइट का अस्तर ऋणाग्र के रूप में आपको यहाँ पे लेना है। पिघली हुए विद्युत अपघटन में डूबे हुए कार्बन की छड़ें धनाग्र का कार्य करती है। मतलब यहाँ पे जो ग्रेफाइट के तीन इलेक्ट्रोड्स हैं ये आ, कार्बन के कार्बन के डूबे गए ग्रेफाइट के धनाग्र के रूप में कार्य कर रहे हैं। ग्रेफाइट के धनाग्र के रूप में कार्य कर रहे हैं। मतलब ऋणाग्र और धनाग्र कैसे जोड़ने हैं, लेने हैं, ये आपको यहाँ पे बताया गया है। तो छड़ें कार्य करती है। द्रवणांक 1000 डिग्री सेल्सियस तक कम करने के लिए उसमें क्रायोलाइट और फ्लोरस्पार मिलाया जाता है। मतलब ये जो इसका द्रवणांक है वो 1000 डिग्री से कम करने के लिए हमें क्या करना है, इसमें जो पदार्थ लेना है बेटा, आ, ये पिघली हुई एल्यूमिनियम के ऊपर ये जो पदार्थ लेना है हम लोग को, वो कौन सा पदार्थ होगा, एल्यूमिना, क्रोयोलाइट और फ्लोरस्पार का मिश्रण हम लोग को यहाँ पे लेना है। तब जाके ये एल्यूमिनियम पिघलेगा और पिघलने के बाद बाहर जाने के मार्ग से वो निकलता हुआ आप लोग को नजर आएगा। ठीक है, मतलब हमें तीन ये तत्व हम लोग को इसमें द्रवणांक कम करने के लिए लेने हैं, क्रोयोलाइट, एल्यूमिना और फ्लोरस्पार। तो क्रोयोलाइट का सूत्र यहाँ पे दिया गया बेटा N A two L F two, N A three L F six और फ्लोरस्पार का सूत्र बेटा सी ए एफ टू। ठीक है, तो इस मिश्रण को लेकर ही हम लोग इसे इस द्रवणांक को 100 डिग्री सेल्सियस तक कम कर सकते हैं। अब इसमें हो क्या रहा है, तो विद्युत धारा प्रवाहित करने पर कैथोड पर एल्यूमिनियम धातु जमा हो जाती है। ये देखिए बेटा, यहाँ पे ये जो धनाग्र है ये कैथोड पर ये तीन रॉड्स जो आप लोग को यहाँ पे दिख रहे हैं, जब हम लोग विद्युत धारा इसमें प्रवाहित करते हैं, मतलब स्विच ऑन करना है सेल को, इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिसिटी को सेल या फिर सेल दिए है या इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे आप जो भी यूज़ करेंगे, बैटरी को ऑन करना है। तो जब ऑन करेंगे तो कैथोड पर एल्यूमिनियम धातु इसमें क्या होती है, जमा होनी चालू हो जाती है। पिघली हुई एल्यूमिनियम विद्युत अपघटन से भारी होने के कारण तली में जमा हो जाती है। अब ये एल्यूमिनियम इस चार तीनों इलेक्ट्रोड्स के ऊपर जमा होने की वजह से वो पिघलने लगती है और पिघलने से वो नीचे जमा होने लगती है बेटा। एल्यूमिनियम विद्युत अपघटन से भारी होकर वो तल पर जमा होने लगती है। धनाग्र पर ऑक्सीजन गैस मुक्त होती है और इसी धनाग्र पर ऑक्सीजन गैस भी क्या होती है बेटा, मुक्त होने लगती है। और इसको पिघलाने के लिए ऋणाग्र ग्राफाइट का अस्तर का कनेक्शन होना बहुत ज़रूरी है। तो इलेक्ट्रोड पर निम्नलिखित अभिक्रिया हो रही है। धनाग्र पर होने वाली अभिक्रिया कौन सी है? दो ऑक्सीजन ऋण आयन से यहाँ पे एरो से आपको यहाँ पे ऑक्सीकरण प्रक्रिया होती हुई नजर आएगी। वो है बेटा O two plus four electron, मतलब दो ऑक्सीजन से धनाग्र पर ऑक्सीजन गैस मुक्त हो रही है और चार इलेक्ट्रॉन भी यहाँ पे मुक्त हो रहे हैं। ऋणाग्र पर कौन सी अभिक्रिया हो रही है? तो ये जो ऋणाग्र ग्राफाइट का अस्तर आपको यहाँ पे नजर आ रहा है, इसमें A L three plus plus three electron, मतलब एल्यूमिनियम के तीन धन आयन और इसमें तीन इलेक्ट्रॉन अगर मिश्रण होते हैं तो इसके बाद आपको अपचयन पद्धति द्वारा एल्यूमिनियम का लिक्विड फॉर्म में, मतलब द्रव रूप में रूपांतरण नजर आता है। एल्यूमिनियम इसमें ऋणाग्र अभिक्रिया से प्राप्त होता हुआ आप लोग को यहाँ पे नजर आ रहा है, जो कि धनाग्र पर जमा होता है और ये जमा होने के बाद वो पिघल कर नीचे आता हुआ आपको नजर आता है। तो मुक्त हुई ऑक्सीजन की कार्बन से अभिक्रिया होकर कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है। मतलब जो ऑक्सीजन यहाँ पे मुक्त हो रहा है उस ऑक्सीजन को कार्बन के साथ अभिक्रिया होकर आपको कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती हुई आपको नजर आती है। और एल्यूमिना का विद्युत अपघटन होते समय धनाग्र का ऑक्सीकरण होता है, अतः समय समय पर उसे बदल दिया जाता है। तो जब भी एल्यूमिना का विद्युत अपघटन होता है तो वो धनाग्र, धनाग्र पर ऑक्सीकरण करके ऑक्सीजन को मुक्त करने का काम करता है और उसे समय समय पर बदल दिया जाता है। तो ये पूरी प्रक्रिया एल्यूमिना का विद्युत अपघटनी अपचयन होते हुए आपको प्राप्त होती है। तो यहाँ पे देखिए बेटा, धनाग्र पर कौन सी अभिक्रिया हो रही थी वो आपको यहाँ पे लिखना है, ऑक्सीकरण हो रहा था, और ऋणाग्र पर जो अभिक्रिया हो रही थी उसका अपचयन हो रहा था। ये भी अभिक्रिया यहाँ पे आपको दोनों की प्रैक्टिस करनी है, लिखने की कोशिश करनी है। और इन दोनों <clears throat> एल्यूमिनियम धातु को प्राप्त करने के लिए उसका जो द्रवणांक है वो 1000 डिग्री सेल्सियस तक कम करने के लिए ही हमने क्रोयोलाइट और फ्लोरोस्पार को मिला, मिलाया गया है। यहाँ पे विलयन के रूप में यहाँ पे मिलाया गया है, ठीक है। अब अगली वीडियो में हम लोग इसके सामने का भाग देखेंगे, जो कि हम लोग अभी तक आ, अधिक अभिक्रियाशील धातुओं का निष्कर्षण देख रहे थे। इसके बाद वाले वीडियो में हम लोग मध्यम अभिक्रियाशील धातुओं का निष्कर्षण देखेंगे। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you class, take care, bye.